Hello everyone, welcome to current affairs logics. Friends, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 26 अप्रैल के daily current affairs के क्वेश्चंस और फ्रेंड्स इसी के साथ साथ हम ऑल्सो कवर करेंगे इस वीडियो में Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी। वीडियो का जो Pdf है वो आप लोगों को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल से current affairs logics, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आइए फ्रेंड्स आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट डे से। सो आज का इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे, जो कि फ्रेंड्स मनाया जाता है 26 अप्रैल को। तो याद रखिएगा 26 अप्रैल को मनाते हैं वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे। इसको मनाने के पीछे का मेन पर्पस क्या है, ये दिन डेडिकेटेड है to promoting the role of intellectual property in stimulating innovation and creativity. तो ये जो दिन है ये नवाचार और रचनात्मकता को प्रोत्साहित करने में बौद्धिक संपदा की भूमिका को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है। और इस बार इसकी थीम क्या रही है, IP and the sustainable development goals, building our common future with innovation and creativity. तो याद रखिएगा फ्रेंड्स थीम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये रही है इसकी 2024 की थीम। अब बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। सो पहला क्वेश्चन है देखिए, according to the SIPRI report what was India's rank in the world in terms of military spending in 2023। अगर हम बात करें सैन्य खर्च के मामले में, सो 2023 में अगर भारत की रैंकिंग की बात करें कि इंडिया ने 2023 में मिलिट्री पर कितना स्पेंड किया है, तो उसके अकॉर्डिंग इंडिया की रैंक कौन सी है, तो इंडिया उसके अकॉर्डिंग है फोर्थ प्लेस पे। नंबर वन पे है यूनाइटेड स्टेट, जो कि अपनी मिलिट्री पे सबसे ज़्यादा स्पेंड करता है। सेकंड पे है चाइना, थर्ड पे है रशिया, और इंडिया जो है, इंडिया की कौन सी रैंक है इसमें, फोर्थ। सिपरी ने ये रिपोर्ट देखिए दी है, तो सिपरी का पूरा नाम है Stockholm International Peace Research Institute. SIPRI की स्थापना हुई थी 1966 में और इसका हेडक्वार्टर है स्टॉकहोम स्वीडन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which organisation has developed the bullet proof jacket of the country for protection against the highest threat level 6। देश के सबसे बड़े खतरे लेवल 6 से सुरक्षा के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट जो है किस संगठन ने विकसित की है? तो ये जो जैकेट आपको दिख रही है ना, इसको डेवलप किया है किसने, डीआरडीओ ने। ये बुलेट प्रूफ जैकेट है जो कि लेवल 6 का जो खतरा होता है उससे भी जो है आपको ये सेव कर सकती है। तो इस जैकेट का जो डिज़ाइन है इस तरह से बेस्ड है, जो कि नई प्रोसेस और नई नई सामग्री का देखिए इसमें उपयोग किया गया है। डीआरडीओ ने इसको डेवलप करी है, तो डीआरडीओ का पूरा नाम है defence research and development organisation. DRDO की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 1958 को। हेडक्वार्टर है डीआरडीओ का न्यू दिल्ली में। डीआरडीओ का मोटो है strength origin is in knowledge और चेयरमैन है डीआरडीओ के समीर वी कामत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है C dot and which IIT have sign an agreement for automated service management in 5G and beyond networks using AI. तो सी डॉट और किस आईआईटी ने एआई का उपयोग करके 5G और उससे भी बियॉन्ड नेटवर्क जो है उसमें स्वचालित सेवा प्रबंधन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर करे हैं। तो ये समझौता सी डॉट और किया है किसने? आईआईटी जोधपुर ने। कुछ फ्रेंड्स हम अदर आईआईटी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ की बात करें तो एयरबस ने देखिए टाई अप किया था आईआईटी कानपुर के साथ to promote aerospace education. IIT Kanpur ने पार्टनरशिप करी थी आईसीआईसीआई बैंक के साथ मिलकर to foster startup innovation. IIT Guwahati ने डेवलप किया फार्मास्यूटिकल एंड फूड प्रोडक्ट को किससे? टी फैक्ट्री के वेस्ट से। इसके अलावा आईआईटी जोधपुर के साइंटिस्ट ने कोड डिवाइस डेवलप करी थी for good air quality. IIT Madras ने जनरेट किया था हाइड्रोजन सी वाटर से और इसमें यूज़ करी थी सोलर एनर्जी। आईआईटी गुवाहाटी के रिसर्चर्स ने एआई बेस्ड मॉडल डेवलप करा था नी एक्सरे के लिए और लाइट स्टॉर्म ने आईआईटी मद्रास के साथ में साइन की थी एक मतलब पार्टनरशिप करी थी to launch employment skilling initiative. Next question है which edition of the international conference on disaster resilient infrastructure began in New Delhi? So अभी आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर एक अंतर्राष्ट्रीय देखिए सम्मेलन हुआ है और इसका कौन सा संस्करण नई दिल्ली में शुरू हुआ? तो इसका अभी सिक्स्थ एडिशन जो है कहाँ पे शुरू हुआ है, याद रखेंगे ये भी न्यू दिल्ली में। इस कॉन्फ्रेंस की थीम क्या रही? Investing today for a more resilient tomorrow. अगला है India's first semiconductor fabrication unit chips in which state. So India की यानी भारत की जो पहली सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट चिप्स किस राज्य में है? तो ये है कहाँ पे? पंजाब स्टेट में। So India semiconductor laboratory situated in, ये कहाँ पे सिचुएटेड है? पंजाब के मोहाली में, जो कि हमारे देश की ओरिजिनल सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन यूनिट है। पंजाब की कैपिटल है फ्रेंड चंडीगढ़, सीएम है भगवंत मान और गवर्नर है यहाँ के बनवारी लाल पुरोहित। पंजाब से भी आपकी याद होगा आपको, पंजाब सरकार ने जो है ऑपरेशन क्लीन अपने यहाँ पे एक शुरू किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स पंजाब जो है वो पहला स्टेट बना जिसने राइट टू वॉक को जो है वो स्टार्ट किया था। सीएम दी योगशाला प्रोग्राम यहाँ पे शुरू की गई थी और पंजाब सरकार ने जगन्नाथ रथ यात्रा को एज अ स्टेट फेस्टिवल का टैग दिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, in April 2024 which company has launched Phi three Min a light weight artificial intelligence model. So अभी देखिए अप्रैल 2024 में किस कंपनी ने एक हल्का कृत्रिम बुद्धिमत्ता मॉडल जिसका नाम दिया है Phi three M I N mini इसे लॉन्च किया है। तो इस मॉडल को किसने लॉन्च किया है? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने। सो ये जो मॉडल है ओपन ए आई के G P T four turbo जैसे जो अदर देखिए heavy weight large language models हैं उनके कंपैरिजन में बहुत ही सिंपल है, बहुत ही चीपर यानी सस्ता भी है। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना हुई थी 1975 में, हेडक्वार्टर इसका है वॉशिंगटन डीसी में, चेयरमैन है सत्या नडेला और प्रेसिडेंट कौन है इसके? Brad Smith. Next question देखिए, which company has introduced its inaugural travel centric core credit card जिसको नाम दिया है माइल्स। तो फ्रेंड्स बात करते हैं कि किस कंपनी ने देखिए अभी क्रेडिट कार्ड जिसको नाम दिया है माइल्स इसको पेश किया है, तो किस कंपनी ने जो है इसको लॉन्च किया है? सही आंसर है एस बी आई कार्ड ने जो है इस क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है। ये जो कार्ड है ये ट्रैवल बेनिफिट्स देता है आपको, जिसमें आपको एयर एक तरीके से इन, इसमें इंक्लूड किया है। देखिए ट्रैवल कार्ड को आप एयर माइल्स या होटल पॉइंट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं और कई सारे देखिए लाउंजेस का भी आप फ़ायदा ले सकते हैं। जैसे एयरपोर्ट पर आप एयरपोर्ट लाउंजेस को एक्सेस भी कर सकते हैं। तो कई सारे बेनिफिट जो है वो इस कार्ड से आपको मिल पाएंगे। अब देखिए बैंकिंग सेक्टर में कुछ और फैसिलिटीज़ लॉन्च हुई हैं, उनको एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। भारत पे ने अभी लॉन्च किया था all in one payment device जिसको नाम दिया है Bharat Pay one. Airtel payment bank ने लॉन्च किया N C M C enabled debit and prepaid prepaid card को। S B I life insurance ने लॉन्च किया पहला edition of the Ideation X. तो आइडिएशन एक्स का पहला एडिशन लॉन्च किया है S B I life insurance ने। भारत पे ने एक एप्लीकेशन लॉन्च की ज़ीरो पे नाम से जो कि डिज़ाइन करी गई है मेडिकल लोन्स के लिए। बंधन म्यूचुअल फंड ने लॉन्च किया था बंधन इनोवेशन फंड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the appointment committee of the cabinet has approved the reappointment of RBI deputy governor T Ravishankar for how many years. तो देखिए इनका जो कार्यकाल आप कह सकते हैं कि बढ़ाया गया है, दोबारा से इनकी पुनर्नियुक्ति की गई है आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर के पद के लिए। तो इनका जो एक्सटेंशन है वो किया गया है एक साल के लिए। तो अभी एक साल ही आरबीआई के रहेंगे डेप्यूटी गवर्नर। आरबीआई की बात करें तो फर्स्ट अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था फर्स्ट जनवरी 1949। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। आरबीआई के देखिए गवर्नर तो शक्तिकांत दास हैं और चार हैं आरबीआई में deputy governor, M D Patra, M Rajeshwar Rao, Swaminathan and T Ravishankar. तो टी रविशंकर का जो कार्यकाल है वो एक साल के लिए बढ़ाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a brand ambassador by the ICC for the ninth ICC men's T twenty cricket world cup. देखिए जो अभी नाइन्थ आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप होने वाला है उसके लिए आईसीसी के द्वारा किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है उसेन बोल्ट को। अदर ब्रांड एम्बेसडर्स की बात करें तो अभी एम एस धोनी बने हैं French car maker company Citroen के ब्रांड एम्बेसडर। स्पेस इंडिया ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है संजना सांघी को। एवर रेडी बैटरीज के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं नीरज चोपड़ा। स्लाइस कंपनी है, वेवरेज कंपनी है, देखिए उसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है Nayanthara. BPCL speed petrol variant के ब्रांड एम्बेसडर बने Neeraj Chopra. Chennai Super Kings team के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? Katrina Kaif. Next question, who has been elected chairman of the Wrestling Federation of India's Athletics Commission? भारतीय कुश्ती महासंघ के एथलीट आयोग का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो फ्रेंड्स इस पद पर अपॉइंट किया गया है नरसिंह यादव को। So Narsingh Yadav Arjuna award winner भी रहे हैं, एशियन चैंपियनशिप के गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं 2010 में, और इन्हें अभी जो है वो एज आ एक चेयरमैन जो है वो इन्हें चुना गया है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए who is the author of the book जिसका टाइटल है हेवनली आइलैंड्स ऑफ गोवा। तो हेवनली आइलैंड्स ऑफ गोवा नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये बुक लिखी है फ्रेंड्स किसने, याद रखेंगे गोवा के गवर्नर के द्वारा इस बुक को देखिए रिलीज़ किया गया है, P S Sreedharan Pillai. Very important, और बुक का नाम है हेवनली आइलैंड्स ऑफ गोवा। कुछ और इंपॉर्टेंट बुक्स की बात करेंगे, रिसेंट अभी आई हैं, देखिए अ गेम ऑफ फायर, ये बुक लिखी है नवदीप सूरी एंड नान, नानक सिंह ने। Just a mercenary notes from my life and career, former RBI के हेड दुवरी सुब्बा राव ने बुक लिखी है। नाइफ के ऑथर हैं Salman Rushdie. The law and spirituality reconnecting the bond, author का नाम है Raman Mittal and doctor Seema Singh. I can coach, author हैं Siddharth Rajsekar. The idea of democracy, author का नाम है Sam Pitroda. Next question, India wins how many medals in Asian wrestling championship 2024? तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कितने पदक जीते? तो फ्रेंड्स इसमें इंडिया ने जीते हैं कितने? 9 मेडल्स। 9 मेडल्स जीते हैं, जिसमें से जीते हैं 4 सिल्वर और 5 bronze medal. Asian wrestling championship कहाँ पे हुई थी, इसका वेन्यू भी याद रखना है, बिश्केक किर्गिस्तान में। तो देख सकते हैं यहाँ पे विनर्स हैं, ये सारे विनर्स हैं ब्रॉन्ज मेडल्स के, और यहाँ पे सारे विनर्स हैं सिल्वर मेडल्स के। तो किसने किस किस कैटेगरी में देखिए मेडल्स जीते हैं वो सभी यहाँ पे आपको लिस्ट दी गई है, आप इसे एक बार ज़रूर पढ़ें।
Next question, where is the archery world cup 2024 being organised? So तीरंदाजी विश्व कप 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया जा रहा है चाइना में। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारे current affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। चलिए अब बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन है, in which among the following years Sabarmati Ashram was established by Mahatma Gandhi? किस वर्ष में देखिए साबरमती आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी द्वारा की गई थी? तो महात्मा गांधी जी ने 1917 में, 1917 में साबरमती आश्रम जो है इसकी स्थापना की थी, जो कि लोकेटेड कहाँ पे है? गुजरात में। Next question, who was the first British governor general of India? Bharat के पहले ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे? Answer is Warren Hastings. तो ये 1773 से लेके 1785 तक जो है वो गवर्नर जनरल के पद पर रहे थे। नेक्स्ट है the Servants of India Society founded by whom in Pune. तो सर्वेंट्स ऑफ सोसाइटी इंडिया की स्थापना देखिए 1905 में हुई थी और किसने करी थी? तो इसकी स्थापना करी थी गोपाल कृष्ण गोखले जी ने 1905 में, और कहाँ पे करी थी? पुणे शहर में। Next, who among the following was the first governor general of India? निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला गवर्नर जनरल था? सही आंसर है लॉर्ड विलियम बेंटिक, इंडिया के पहले गवर्नर जनरल थे। Next question, who among the following established the Ramakrishna Mission? निम्नलिखित में से किसने रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी? सही आंसर है स्वामी विवेकानंद। सो 1897 में स्वामी विवेकानंद ने स्थापना करी थी रामकृष्ण मिशन की। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। कल के टेस्ट के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन बोला था, पूछा गया था कि इंडिया के पहले मुगल एम्परर कौन थे? सही आंसर है बाबर। सेकंड क्वेश्चन था बिहार में 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ था, विद्रोह था, उसका आयोजक कौन था? तो वो कौन थे? तो वहाँ पे सही आंसर है हमारा कुंवर सिंह। ठीक है फ्रेंड, कुंवर सिंह हमारा राइट आंसर है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आपने आंसर्स करे हैं और इसी तरह से आप लोग फ्रेंड्स रेगुलर टेस्ट के क्वेश्चंस को ज़रूर सॉल्व करें। आज के कमेंट है हमारे पुंडलीक एंड ऋषिथम। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं आज के टेस्ट क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए, Alluri Sitaram Raju was a tribal freedom fighter from which state of India? Second question की बात करते हैं तो देखिए गांधी इरविन पैक्ट जो है ये किस आंदोलन से संबंधित था? तो फ्रेंड्स इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप हमें बता दीजिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ फ्रेंड daily current affairs का सेशन करते हैं यहाँ पे complete. Thank you so much for watching this video.